Hello everyone, welcome to IAS PCS by Aspirants. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम Hindi Medium के स्टूडेंट्स की बात करने वाले हैं और Hindi Medium में आधुनिक भारत का इतिहास का पूरा का पूरा notes telegram channel पे अपलोड कर दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो notes है ये है Arvind Sonkar sir का, जो डिप्टी एसपी के पद पे पहले से ही चयनित हो चुके हैं। सबसे पहले पेज में इन्होंने सिलेबस लिखा है कि एक तो पीटी है और एक मेंस है। तो आधुनिक भारत का इतिहास, भारतीय संस्कृति, प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत का इतिहास, ये सिलेबस है। उसके बाद इन्होंने बताया है कि आधुनिक भारत के इतिहास में upsc के सिलेबस में क्या है। तो पहला पॉइंट है वो है यूरोपियों का आगमन, जिसमें कि पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेनिश, फ्रांसीसी आते हैं। फिर ब्रिटिश साम्राज्यवादी विस्तार कैसे होता है, ब्रिटिश की साम्राज्यवादी नीतियाँ कैसी थीं, आर्थिक नीतियाँ कैसी थीं, प्रशासनिक नीतियाँ क्या हैं, सामाजिक सांस्कृतिक नीतियाँ क्या हैं। सबसे खास बात आप इस notes में देख सकते हैं कि इन्होंने एक एक करके इस सिलेबस को ही इतने अच्छे तरह से डिज़ाइन किया है, ऐसा लिखा है इन्होंने कि क्या पढ़ना है आपको एकदम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जैसे प्रशासनिक नीतियों में आपको सिविल सेवा पढ़ना है, पुलिस सेवा पढ़ना है, सैन्य व्यवस्था और न्यायिक व्यवस्था। इसके संबंध में जो सुधार हुए हैं ब्रिटिश काल में, कौन सा गवर्नर जनरल था, कौन सा वायसराय था जिसके समय में पुलिस सेवा, मिलिट्री सेवा में क्या सुधार किए गए, कौन सा आयोग बना, कमीशन कौन से बने, सारी बातें वो notes में उन्होंने लिखी हैं। उसके बाद पॉइंट है भारतीय प्रतिक्रिया क्या हुई, जैसे कि जनजातीय विद्रोह हुआ, उसके बाद मजदूर आंदोलन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, फिर भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन राजा राम मोहन रॉय के नेतृत्व में, उसके अलावा दयानंद सरस्वती। फिर इन्होंने बताया कि भारतीय राष्ट्रवाद का उदय कैसे हुआ, फिर विभाजन, स्वतंत्रता, संवैधानिक विकास और फिर मिसलेनियस। जैसा कि आप notes में देख रहे हैं, मैं आपको इस वीडियो में केवल notes दिखाने वाला हूं, पढ़ाने वाला नहीं हूं। आपको ये notes टेलीग्राम पे अपलोड है, वहां से आप डाउनलोड कर लेंगे। देखिए, जैसे भारत में यूरोपियन कंपनियों का जब आगमन होता है तो उसके बारे में इन्होंने notes बनाया। कितना आसान से, कितना शानदार तरीके से इन्होंने notes बनाया है कि देखिए यहाँ पे पुर्तगाली आते हैं, फिर डच, फिर अंग्रेज, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी। ये इन्होंने लिख दिया है कि इतने लोग आए हैं। सबसे पहले कौन आया तो पुर्तगालियों में ही यहाँ पे इन्होंने लिख दिया कि सर्वप्रथम आए और सबसे अंत में गए। मसाला व्यापार के लिए भारत आए थे। गोवा, दमन दीव, कोचीन प्रमुख केंद्र थे। भारत में फैक्ट्री, कारखाना, ये सब इन लोगों ने भंडारगृह बनाने शुरू किए। वास्को डिगामा के बारे में बताया कि चौदह सौ अंठानवे में कालीकट आया, हिंदू शासक जमोरिन ने स्वागत किया, अरबियों ने विरोध किया। विरोध क्यों किया? आर्थिक कारण था। आर्थिक कारण क्या था? ये ट्रेड करने आया था और अरब जो थे वो पहले से यहाँ पे ट्रेड कर रहे थे, तो ट्रेड दो लोग बन गए हैं। अब दो लोग अगर एक ही जगह दुकान खोल देंगे तो फिर क्या होगा, ग्राहक बंट जाएंगे, तो ये आर्थिक कारण था। फिर प्रथम पुर्तगाली फैक्ट्री कहाँ लगाई गई? पंद्रह सौ तीन में कोचीन में लगाई गई। भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था। ब्लू वाटर पॉलिसी, ये देखिए फिर इन्होंने कितने, मतलब एक एक करके आप देखिए कि कितना शॉर्ट में ये notes तैयार हो रहा है। इनका योगदान क्या रहा है वो यहाँ पे इन्होंने बताया कि गिरजाघर बना, ईसाईकरण हुआ, कॉर्टेज आर्मेडा पद्धति की शुरुआत हुई, गोवा में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई, है ना। फिर इन्होंने बताया है कि डच कंपनी कैसे आई। तो ये आप देख सकते हैं इनके notes हैं। मैं थोड़ा सा आगे आपको कोई और चैप्टर भी दिखाता हूँ।
जैसे अगर हम बात करें कि ब्रिटिश भारत ब्रिटिश का साम्राज्यवादी विस्तार भारत में कैसे हुआ, तो उन्होंने एक मैप बनाया है। सबसे पहले बंगाल का बारे के बारे में बताना पड़ेगा आपको, जो प्लासी हुआ और प्लासी के अलावा बक्सर वगैरह, ये सारी बातें बताएंगे। तो इन्होंने क्या किया, एक मैप बना दिया और मैप बना के पहले दिखा दिया कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से रीजन हैं। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बनाया कि ये बंगाल का क्षेत्र है और बंगाल के क्षेत्र में इन्होंने दिखा दिया कि ये वर्तमान बंगाल है, मतलब ये हमारा आज का वेस्ट बंगाल है और ये ईस्ट बंगाल है, जो पार्टीशन होगा 1905 में, बाद की बात है। फिर मराठा थे यहाँ पे, मराठा के बाद इस एरिया में निज़ाम हुआ करते थे। ये कर्नाटक का क्षेत्र था, यहाँ पे मद्रास था, पौंडीचेरी था, त्रावणकोर है, मैसूर है, माहे है। यहाँ पे इन्होंने ये भी बता दिया कि मैसूर और माहे, जहाँ पे माहे जो है वहाँ पे फ्रांसीसी बस्ती एक बनी थी और मद्रास जो था वो ब्रिटिश के कंट्रोल में रहा करता था, त्रावणकोर ब्रिटिश संरक्षित क्षेत्र था। फिर इन्होंने बताया है कि सूबेदार कौन था, तो अजीम शान के बारे में बताया है। उसके बाद इन्होंने बताया कि ये मुग़ल परिवार से था और दरबार में ही रहा करता था, अंतिम मुग़ल सूबेदार मुर्शिद कुली खां था। तो ये सारे आप देख सकते हैं कि कितना अच्छे से फ्लो चार्ट जैसा बना के या कम शब्दों में लिख के पूरा का पूरा नोट्स इन्होंने तैयार किया है। इसका फ़ायदा यही होगा कि रिवीजन के समय आपको आराम रहेगा। अगर एक बार आप मेहनत कर लेते हैं नोट्स बनाने में तो रिवीजन के समय आराम हो जाता है। लेकिन मैं फिर से कहूँगा कि नोट्स आपको खुद के बनाने चाहिए। अगर आप इस नोट्स को भी पढ़ रहे हैं तो इस नोट्स की सहायता लेकर आप अपने नोट्स बनाइए। आप अपने नोट्स में कुछ अपनी बातें रखेंगे, अपने तरीके से लिखेंगे, तो वो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। क्योंकि एक बार आप लिख चुके हैं उसी चीज़ को, दोबारा उसको पढ़ेंगे, फिर तिबारा चार बार पाँच बार पढ़ेंगे तो रिवीजन होगा आपका, ज़्यादा अच्छी तरह से रिवीजन होगा। खैर, आप इससे हेल्प ले सकते हैं, चाहें तो इससे भी पढ़ सकते हैं। मेहनत अगर आप नहीं करना चाहते हैं इससे भी पढ़िए, प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा इसका। फिर देखिए कैसे पूरा खेल हुआ था प्लासी का युद्ध। तो इधर अंग्रेज था, इधर बंगाल के नवाब थे, इधर सिराजुद्दौला, मीर मदान मोहनलाल। मीर मदान मोहनलाल देखिए बहुत बार हम लोग छोड़ देते हैं, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण लोग हैं। पेपर में इनसे संबंधित प्रश्न पूछ देता है। कब तक एक ही प्रश्न पूछेगा कि कब हुआ था, किसके समय में हुआ था, उसमें अलग-अलग डायमेंशन आपको याद होने चाहिए, अलग-अलग फैक्ट भी आपको याद होने चाहिए। यूपी पीसीएस के लिए खास तौर पे अगर आप बात करें या बिहार पीसीएस के लिए बात करें तो उसके लिए फैक्ट्स की भी ज़रूरत पड़ती है और कॉन्सेप्चुअल तो ज़रूरत है ही। तो इस तरह के नोट्स बनाने का यही फ़ायदा होता है। आप देखिए एक एक करके, ये पूरा का पूरा नोट्स है, ये आपको मिल जाएगा। फिर आप देखिए कि द्वैध शासन क्या है, इसके कारक क्या थे द्वैध शासन के, इसका परिणाम क्या हुआ, किसके समय में लागू हुआ, बिल्कुल एकदम शानदार तरीके से इन्होंने बताया। फिर टीपू सुल्तान, उसका नाम फ़तेह अली भी था, इसके बारे में पूरा बताया। बीच बीच में उन्होंने ये भी लिखा है, जैसे भेड़ की तरह लंबी ज़िंदगी जीने से अच्छा है शेर की तरह एक दिन जीना, ये उसने कहा था टीपू सुल्तान ने। तो ये भी प्रश्न पूछ देता है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने ये बात कही थी। तो इस तरह से इन्होंने बनाया। फिर आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में एक छोटे छोटे डायग्राम्स के माध्यम से इन्होंने सारी बातें भी लिख दी हैं, फैक्ट भी लिख दिया है, और उससे आपको ग्रैस्प करने में, याद करने में आसानी हो जाती है, आपके दिमाग में वो पिक्चर के जैसे छप जाता है। ये खास बात होती है।
इस तरह के नोट्स बनाने की। फिर आंग्ल मराठा युद्ध में भी ऐसे ही बना दिया कि कौन दो पुत्र थे उनके बीच में, फिर संभाजी, संभाजी का पुत्र कौन है, किसके पिता हैं, किससे किससे लड़ाई हो रही है, कहाँ लड़ाई हो रही है, किस सन में लड़ाई हो रही है, एरो वगैरह के माध्यम से आसानी से इन्होंने बना दिया। कुल मिला के मैं आपको दो चार पेज और दिखा देता हूँ। जैसे कि हम बात करें इनके नोट्स के आखिरी पन्नों की बात करते हैं तो विभाजन के लिए कांग्रेस का क्या उत्तरदायित्व था, उसके बाद से विभाजन भारत का हुआ तो भारत के विभाजन से संबंधित कुछ बातें लिखी। फिर संवैधानिक विकास में रेगुलेटिंग एक्ट वगैरह जो है वो सब भी यहाँ पे इन्होंने लिखा है। और ये जो एक्ट वगैरह है जो संविधान वाला है, ये तो मैंने आदित्य पांडे सर के नोट्स भी अपलोड किए थे, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं, वहाँ से और शॉर्ट करके उन्होंने लिखा है, तो वो एक से दो पेज में ही सारा वहाँ पे भी क्लियर हो जाएगा। और लेकिन वो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए है, हिंदी मीडियम वालों के लिए ये नोट्स बहुत बेहतर है। मॉडर्न हिस्ट्री इससे आप ज़रूर पढ़िएगा। कैसा लगता है आपको ये नोट्स ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और telegram channel डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज़रूर जुड़िए, वहीं से वहीं आपको ये अपलोड कर दिया गया है, वहाँ से आपको मिल जाएगा। Thank you so much.